परमेश्वर पिता का हम धन्यवाद करते हैं आज के दिन के लिए और इस अवसर के लिए जो प्रभु ने हमें दिया कि हम उसके वचनों को पढ़ें और उस पर हम मनन करें। आज हम पढ़ेंगे दूसरा तीमुथियुस की पत्री और उसका पहला अध्याय और उसकी पहली आयत से लेकर आठवीं आयत तक हम पढ़ेंगे। पौलुस की ओर से जो उस जीवन की प्रतिज्ञा के अनुसार जो मसीह यीशु में है, परमेश्वर की इच्छा से मसीह यीशु का प्रेरित है, प्रिय पुत्र तीमुथियुस के नाम। परमेश्वर पिता और हमारे प्रभु मसीह यीशु की ओर से तुझे अनुग्रह और दया और शांति मिलती रहे। जिस परमेश्वर की सेवा मैं अपने बाप दादाओं की रीति पर शुद्ध विवेक से करता हूँ, उसका धन्यवाद हो कि मैं अपनी प्रार्थनाओं में तुझे लगातार स्मरण करता हूँ और तेरे आंसुओं की सुधि कर करके रात दिन तुझसे भेंट करने की लालसा रखता हूँ कि आनंद से भर जाऊँ। मुझे तेरे उस निष्कपट विश्वास की सुधि आती है जो पहले तेरी नानी लोइस और तेरी माता यूनिके में था, और मुझे निश्चय है कि तुझ में भी है। इसी कारण मैं तुझे सुधि दिलाता हूँ कि तू परमेश्वर के उस वरदान को जो मेरे हाथ रखने के द्वारा तुझे मिला है प्रज्वलित कर दे, क्योंकि परमेश्वर ने हमें भय की नहीं पर सामर्थ और प्रेम और संयम की आत्मा दी है। इसलिए हमारे प्रभु की गवाही से और मुझसे जो उसका कैदी हूँ लज्जित न हो, पर उस परमेश्वर की सामर्थ्य के अनुसार सुसमाचार के लिए मेरे साथ दुख उठा। हालेलुया। मसीह में मेरे प्रिय लोगों, यहाँ पर तीमुथियुस के नाम पौलुस प्रेरित की यह दूसरी पत्री है और पौलुस प्रेरित जब भी किसी कलीसिया के नाम या किसी व्यक्ति के नाम जब पत्री लिखता है तो पहले वह खुद को परमेश्वर का चुना हुआ, परमेश्वर की इच्छा से स्थापित किया गया, अभिषेक किया गया एक प्रेरित के रूप में अपनी पहचान को वो बताता है। और यह बात हमारे लिए भी बहुत ही आशीष का कारण ठहरती है कि नए नियम में जितनी भी पत्रियों को हम पढ़ते हैं, चाहे प्रेरित पौलुस के द्वारा लिखी गई है या दूसरे किसी और प्रेरितों के द्वारा लिखी गई, हर एक जो परमेश्वर की इच्छा से पवित्र आत्मा की अगुवाई में जो भी वचन हम पढ़ते हैं, सचमुच में उसे हम परमेश्वर का वचन जानकर उसे हम स्वीकार करना चाहिए और हमें विश्वास करना चाहिए कि हर एक वचन जो पवित्र आत्मा के प्रेरणा से लिखा गया है बाइबल के अंदर, उससे हमें सचमुच में वो परमेश्वर का वचन है, उस तरह से हमें लेना चाहिए ताकि उन वचनों के द्वारा हम आशीषों को प्राप्त करें। यहाँ पर प्रेरित पौलुस परमेश्वर की इच्छा से जो मसीह यीशु का प्रेरित है, इस बात को वो प्रकट करता है और सचमुच में वैसा ही है। और इसलिए जब भी हम उसकी पत्रियों को पढ़ते हैं बहुत ही ध्यान से और सचमुच में वो परमेश्वर का वचन है, इस तरह से हमें उसे स्वीकार करना चाहिए और उसका अनुसरण करना चाहिए। और वह बातें जो नए नियम की कलीसिया के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण और इस युग में, वर्तमान समय में कलीसिया को स्थिर करने के लिए वो बहुत ही गहरी शिक्षा के रूप में हमें लेना चाहिए। और जब पौलुस तीमुथियुस के इस पत्री के अंदर वो अच्छी तरह से वो जानता है, क्योंकि प्रे, प्रेरितों के काम के अंदर हम पढ़ते हैं कि जब प्रेरित पौलुस तीमुथियुस को मिलता है तब वह सचमुच में उसको उसके अंदर परमेश्वर के प्रति उस विश्वास के बारे में उसको पता चलता है। क्योंकि यहाँ पर हम जब पढ़ते हैं तो उसकी विश्वास की जो गवाही है वो पौलुस खुद देता है, क्योंकि ऐसा लगता है कि उनके तीमुथियुस के परिवार के साथ परिवार को वो अच्छी तरह से जानता हुआ दिखाई देता है और इसलिए वो अपने विश्वास के बारे में वो गवाही देता है कि जो विश्वास तेरे अंदर पाया गया है वह विश्वास तेरी नानी के अंदर जिसका नाम लोइस थी और तेरी माता यूनिके में था। मतलब कि उनकी माता और उनकी माता के अंदर भी यही विश्वास पौलुस ने पाया था। इसलिए वह निश्चय के साथ वह बताता है कि जो विश्वास तेरे अंदर है, जो तेरी माता और तेरी नानी के अंदर भी था, और मैंने वो निश्चय जाना है कि वह विश्वास तेरे अंदर भी है, और इसलिए मैं तुझे सुधि दिलाकर परमेश्वर के उस वरदान को जो मेरे हाथ रखने के द्वारा तुझे मिला है प्रज्वलित कर दे। मतलब कि प्रेरित पौलुस तीमुथियुस को यहाँ पर धन्यवाद देता है और उत्साह, प्रोत्साहन देता है कि जो वरदान परमेश्वर ने मेरे हाथ रखने के द्वारा तुझ पर दिया है, उसी वरदान को तू और भी ज़्यादा प्रज्वलित कर दे। और आगे हम पढ़ते हैं कि उस वरदान के अंदर प्रेरित पौलुस इस बात का वर्णन करता है कि परमेश्वर ने हमें भय की नहीं पर सामर्थ और प्रेम और संयम की आत्मा दी है। हालेलुया। हमें भी यह बात को अच्छी तरह से जान लेना चाहिए कि परमेश्वर का जो वचन उसके चुने हुए लोगों के लिए, उस पर विश्वास करने वालों के लिए देने के लिए परमेश्वर ने वादा जो किया था, यीशु मसीह के द्वारा जो वचन उसने कहा था, जो प्रेरितों के काम उसके पहले अध्याय और उसकी आठवीं आयत में हम पढ़ते हैं, वहाँ पर इस तरह से लिखा है, परंतु जब पवित्र आत्मा तुम पर आएगा तब तुम सामर्थ पाओगे और यरूशलेम और सारे यहूदिया और सामरिया में और पृथ्वी की छोर तक मेरे गवाह होंगे। तो प्रेरित पौलुस भी तीमुथियुस को इस बात से वो आगाह करता है, इस बात को वो सुधि दिलाता है, याद करवाता है कि जो वरदान मेरे हाथ रखने के द्वारा तुझको मिला है उसे तू प्रज्वलित कर दे, मतलब कि उसके अंदर तू और भी बढ़ता जा, उसके, उसको और भी तू उसको ज्योतिर्मय बना दे, उसे प्रकट रूप से उनके अंदर तू सामर्थ्यवान हो जा। क्योंकि यहाँ पर हम पढ़ते हैं कि जो वरदान तुझे मिला है उस वरदान के द्वारा जो परमेश्वर ने हमें भय की नहीं, डर की नहीं, लेकिन सामर्थ और प्रेम और संयम की आत्मा दी है। और जो आत्मा उसने हमें दी है, जो आत्मा के वरदानों से परिपूर्ण होकर हमें दी है, ताकि हमारे प्रभु की गवाही से मुझसे जो मैं उसका कैदी हूँ, मतलब कि पौलुस यह बात प्रकट करता है कि मैं मसीह यीशु में सुसमाचार के लिए मैं कैदी बना लिया गया हूँ, मैं उसके कैद में हूँ, ताकि मेरे द्वारा जो सुसमाचार का प्रचार किया जा रहा है या सुसमाचार को प्रकट करने के लिए परमेश्वर ने मुझे चुना है, और इसलिए लज्जित न होकर उन परमेश्वर की सामर्थ्य के अनुसार सुसमाचार के लिए मेरे साथ दुख उठा। यहाँ पर प्रेरित पौलुस अपने आप को परमेश्वर का कैदी, मतलब के सुसमाचार के लिए परमेश्वर ने उसे चुना है, परमेश्वर ने उसे अपना बना लिया है, ताकि वो उस परमेश्वर की सुसमाचार को सुनाए। यीशु मसीह के द्वारा जो उद्धार मनुष्य जाति के लिए परमेश्वर ने प्रकट किया है, उस सुसमाचार की बातों को वो प्रकट करें। और जो सुसमाचार की बातें हैं जो सुनाने के लिए सिर्फ वो सुनाना आसान बात नहीं था, और इसलिए प्रेरित पौलुस तीमुथियुस को, जो कि उसका साथी सेवक भी रह चुका था, और किस प्रकार पौलुस ने सुसमाचार के लिए दुख को उठाया था, उसने कष्ट को सहा था, उन बातों को तीमुथियुस ने उसके साथ रहते हुए उन्हें उनको देखा था। और इन बात को हम दूसरा तीमुथियुस तीन अध्याय उसकी दस और ग्यारहवीं आयत में हम पढ़ते हैं कि प्रेरित पौलुस के साथ तीमुथियुस जब उसकी सेवा के सेवा में साथ साथ रहा था, तो जो दुख उसने अंताकिया में, इकुनियम में और लुस्रा में उठा उठाए थे, और उस दुख में सिर्फ तीमुथियुस भी शामिल था, उसमें वो उसमें भी भागी था, और उसने वो देखा था कि किस रीति से सुसमाचार के लिए पौलुस ने दुख उठाया और परमेश्वर ने उसे उन दुखों में से छुड़ाया भी था। तो तीमुथियुस को वो हिम्मत दिलाता है, प्रोत्साहित करता है कि तू भी उन गवाहों से, प्रभु की गवाही से और लज्जा की बात न जानते हुए परमेश्वर के सामर्थ्य पाकर उस वरदान को तो प्रज्वलित कर दे और सुसमाचार के लिए मेरे साथ दुख उठा, मतलब कि मेरे साथ तू भागी हो जा, ताकि हम परमेश्वर के उस सुसमाचार के काम को हम पूरा कर सकें। मसीह में मेरे प्रियो, सुसमाचार सुनाना यह आसान बात नहीं है। फिर भी जब परमेश्वर की उस सामर्थ्य के द्वारा हम अभिषेक में आकर जब उस कार्य को करने लगते हैं, गवाही को हम सुनाने लगते हैं, क्योंकि परमेश्वर ने हमें मसीह यीशु में उसने हमें गवाह ठहराए हैं, क्योंकि उसने भी हमें उस सामर्थ्य के द्वारा अभिषेक किया है जो पौलुस ने तीमुथियुस पर हाथ रखकर उसके वरदान के रूप में उसे अभिषेक किया था। तो इस बात से हम अनजान नहीं हैं, इस पवित्र आत्मा के वरदानों से हम अनजान नहीं हैं और उस अभिषेक से हम अनजान नहीं हैं कि हमारे अंदर भी परमेश्वर ने उसी आत्मा को दिया है जो भय की नहीं, डर की नहीं, लेकिन सामर्थ, प्रेम और संयम की आत्मा दी है, ताकि जहाँ पर हो सके, जैसे यीशु मसीह ने उस अभिषेक को पाकर, उन सामर्थ को पाकर लोगों की सेवा की, लोगों को दुष्ट आत्मा के वश से छुड़ाया, लोगों को उद्धार की बातें को प्रकट किया, लोगों को उसने दुष्ट के वश से छुड़ाकर, उसने अंधकार के वश से छुड़ाकर ज्योति के राज्य में लेकर आया, उजियाला में लेकर आया, और लोगों ने ज्योति पाई तो वह धन्य हो गए, वो परमेश्वर के आशीष के पाने के योग्य हो गए। और पौलुस यही तीमुथियुस को बता रहा है कि तू भी मेरे साथ उसी गवाही को लेकर, उसी पवित्र आत्मा के सामर्थ्य के अनुसार सुसमाचार के लिए मेरे साथ दुख उठा। मसीह में मेरे प्रियो, जब हम मसीह के लिए दुख उठाते हैं तो हम उसके साथ राज्य भी करेंगे और उसकी महिमा का मुकुट जो हमें मिलने वाला है उसके लिए हम उसके काम को हम करते जाएं। दूसरा कोरिन्थी चार सत्रह में इस प्रकार हम पढ़ते हैं, क्योंकि हमारा पल भर का हल्का सा क्लेश हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण और अनंत महिमा उत्पन्न करता है। सुसमाचार सुनाना, सुसमाचार को फैलाना, यह दुख की बात नहीं है, लेकिन आनंद की बात है। वो हमारे लिए अनंत महिमा उत्पन्न करता है। चाहे हमें दुख भी उठाना पड़े, कष्ट को सहना पड़े, विरोध का सामना करना पड़े, चाहे हमें सताव से होकर जाना पड़े, लेकिन वो सब बातें हमारे लिए अनंत महिमा उत्पन्न करती हैं। इसलिए परमेश्वर के उस वरदान को जो हमें दिया गया है उसे हम आ, हल्का ना गिने, उसे हम कम ना आके, लेकिन हमारे अंदर भी परमेश्वर ने उस वरदान को उंडेला है, चाहे वह अन्य सेवकों के द्वारा या कलीसिया में जाने के द्वारा परमेश्वर ने जो हमें अभिषेक किया है वह हमें बलवान करता है, वो हमें सामर्थ्य देता है। पौलुस फिलिप्पियों की पत्री में हम इस प्रकार पढ़ते हैं कि जो मुझे सामर्थ्य देता है उनकी सहायता से मैं सब कुछ कर सकता हूँ। मतलब कि पवित्र आत्मा का जो सामर्थ्य, उनका अभिषेक है, जिनका हम यहाँ पर वर्णन सुनते हैं कि वह जो भय की आत्मा नहीं लेकिन सामर्थ्य, प्रेम और और संयम की आत्मा है। वही प्रेम की आत्मा जिनके द्वारा हम आत्मा को जीतते हैं, वही संयम की आत्मा क्लेश के अंदर हम खड़े रह सकते हैं, प्रभु में विश्वास में हम स्थिर रह सकते हैं और एक आदर्श के रूप में, एक गवाही के रूप में हमारा जीवन परमेश्वर के लिए अर्पित है। उसे हमें क्या करना है, हमें आ, इस गवाही के रूप में, गवाही के रूप में खड़े रहकर सुसमाचार को सुनाना है। रोमियो की पत्री एक सोलह में पौलुस इस प्रकार हमें बताता है, क्योंकि मैं सुसमाचार से नहीं लजाता, इसलिए कि वह हरेक विश्वास करने वालों के लिए, पहले तो यहूदी फिर यूनानी के लिए उद्धार के निमित्त परमेश्वर की सामर्थ है। हालेलुया। सुसमाचार जो कि परमेश्वर की सामर्थ है और वह हर मनुष्य का उद्धार कर सकती है, चाहे वो यहूदी हो, यूनानी हो, मतलब कि अन्य जाति का हो, कोई भी धर्म का हो, कोई भी जाति का हो, कोई भी भाषा का हो, हर एक के लिए सुसमाचार की सामर्थ वो उद्धार को प्रकट करते हैं, उद्धार दिलाती हैं। और इसीलिए हमें उन कामों को करने के लिए हमें तैयार रहना चाहिए, तैयार रहना चाहिए। इसीलिए पौलुस प्रोत्साहित करता है और उस निष्कपट विश्वास की भी वो याद दिलाकर कहता है कि तुझ में जो विश्वास है, तेरे अंदर जो विश्वास है, उनको मैंने जाना है और तेरी माता और तेरी नानी के द्वारा उसके अंदर भी उसको मैंने पाया था और तेरे अंदर भी है। मसीह में मेरे प्रियो, आज जब हम विश्वास करेंगे, आज जब हम प्रभु के वचन पर विश्वास करेंगे, हमारे संतानों के अंदर भी वही विश्वास का आत्मा उंडेला जाएगा। क्योंकि हमारा परमेश्वर जब हम विश्वास करते हैं, हमारी पीढ़ी दर पीढ़ी वो विश्वास योग्य रहता है। हमारे संतानों के संतानों पर भी वही आशीष उंडेलता है जब हम विश्वास करते हैं। मसीह में मेरे प्रियो, परमेश्वर का वचन जो हमें आशीषित करता है, जैसा हम विश्वास करेंगे वैसे ही हमारे संतान भी, हमारी पीढ़ियाँ भी उसी आशीष के भागी होंगे और परमेश्वर के उस आशीष के भागीदार होंगे। और इसलिए मसीह में मेरे प्रियो, जिस बात को पौलुस यहाँ तीमुथियुस को बता रहा है, जो कि उसका आ, साथी सेवक उसका रह चुका है और किस रीति से आगे भी वो सुसमाचार के कामों में भागी होकर दुख उठाने तक वो विश्वास योग्य रहकर प्रभु के काम को करने के लिए वो एक आश्वासन देता है, प्रोत्साहन देता है। इसलिए हमें भी इसी वचनों को हमारे अंदर लेकर उसे स्वीकार कर कर हमें भी वो उनको कामों को हमें को करने का है। प्रेरितों के काम दस अध्याय बयालीस आयत में इस प्रकार हम पढ़ते हैं, और उसने हमें आज्ञा दी कि लोगों में प्रचार करो और गवाही दो कि यह वही है जिसे परमेश्वर ने जीवितों और मरे हुओं का न्यायी ठहराया है। उसकी सब भविष्यवक्ता गवाही देते हैं कि जो कोई उस पर विश्वास करेगा उसको उसके नाम के द्वारा पापों की क्षमा मिलेगी। सुसमाचार के अंदर पापों की क्षमा भी है और सुसमाचार के अंदर सामर्थ्य भी है जो दुष्टता के कामों को नष्ट करती है, दुष्ट आत्मा को भगाती है और लोगों को दुष्ट आत्माओं के वश से छुड़ाकर उजियाला के राज्य में लेकर आती हैं। और इसलिए हमारे लिए यह लज्जा की बात नहीं है और जो आशा हम रखते हैं वो आशा परमेश्वर हमारे अंदर परिपूर्ण भी करता है। इसलिए जो पवित्र आत्मा हमारे अंदर दिया गया है और परमेश्वर का प्रेम हमारे मन में डाला गया है, उसी में से लेकर हमें इस्तेमाल करना है, उसी आत्मा से लेकर हमें काम को करना है। और प्रभु की आत्मा दिन प्रतिदिन हर समय जब हम उसके काम को करने के लिए, उसके सुसमाचार को फैलाने के लिए हमारा जीवन को हम अर्पण करते हैं, निरंतर हमारी अगुवाई करेगा, क्योंकि वह परमेश्वर की आत्मा है जो सामर्थ्य की आत्मा है, संयम की आत्मा है। वही प्रभु की आत्मा है जो बंधुवन, बंधुआई में से लोगों को छुड़ाने के लिए और कैद खाने में पड़े लोगों को कैद खाने में से बाहर निकालने के लिए, दरिद्रों को सुसमाचार सुनाने के लिए हमें दिया गया है। और हमें यह विश्वास करना चाहिए कि किस रीति से पौलुस तीमुथियुस को याद दिलाता है। उसी दूसरे तीमुथियुस तीन अध्याय दसवीं आयत में इस प्रकार पढ़ते हैं, परंतु तूने उपदेश, चाल चलन, मनसा, विश्वास, सहनशीलता, प्रेम, धीरज और सताए जाने और दुख उठाने में मेरा साथ दिया, और उस ऐसे दुख में भी जो अंताकिया और इकुनियम और लुस्त्रा में मुझ पर पड़े थे और अन्य दुखों में भी जो मैंने उठाए थे, परंतु प्रभु ने मुझे उस सबसे छुड़ा लिया। मतलब कि यहाँ पर प्रेरित पौलुस तीमुथियुस को याद दिलाता है कि किस प्रकार जब मुझ पर दुख पड़े, मैंने दुख उठाए और मेरे अंदर जो तूने उपदेश को देखा, मेरे चाल चलन, मेरी मानसिकता को तूने देखा, मेरे अंदर विश्वास को तूने देखा, जो सहनशीलता थी उसको तूने देखा, जो प्रेम मेरे अंदर, जो धीरज मेरे अंदर, और सताए जाने के समय और दुख उठाने के समय जो तूने मेरा साथ दिया, उनको तू अच्छी तरह से जानता है। और इसलिए मैं तुझे कहता हूँ कि तू मेरे साथ सुसमाचार के लिए दुख उठा, और जिस बुलाहट में परमेश्वर ने तुझे बुलाया है, उस बुलाहट में तू उसके काम, कामों के अनुसार, धीरज से, अनुग्रह के अनुसार जो हम पर सनातन से परमेश्वर पर, परमेश्वर के द्वारा हम पर हुआ है, उसे तू काम को करता जा, और तभी हम परमेश्वर के काम करने पाएंगे और प्रभु में हम बढ़ने पाएंगे। और मैं भी हर एक सुनने वालों के लिए यही बात को मैं बताना चाहता हूँ कि परमेश्वर ने हमें वही आत्मा दी है जो सामर्थ्य, प्रेम और संयम की आत्मा है। उसी के द्वारा हम प्रभु की सुसमाचार को सुनाते रहें और उद्धार की बातों को प्रकट करते रहें और परमेश्वर के राज्य को स्थापित करते रहें। प्रभु आप सभी को बहुत बहुत आशीष करें। आमीन और आमीन। हालेलुया।